हम आपके काम पे मना ही नहीं कर रहे हैं, आप अच्छे से।
ठीक है ना आराम से बोलिए। बहुत अच्छे से पैर भी पढ़ लीजिए आराम से बोलिए।
तेरे पैर पड़ूँगी मैं।
नमस्कार। इस कोरोना काल में आए दिन पुलिस वालों के झगड़े नज़र आ रहे हैं। जब पुलिस वाले लोगों को मास्क के लिए टोकते हैं तो लोग खुद पुलिस वालों पर ही इल्ज़ाम लगाते हैं और उनसे गाली गलौज करने लगते हैं। लेकिन पुलिस वालों से इस तरह झगड़ना यह अच्छा नहीं है, क्योंकि वह इस कोरोना काल में अपनी जान हथेली पर रखकर इस कोरोना काल में ड्यूटी कर रहे हैं और देश को इस कोरोना महामारी से बचाने काम कर रहे हैं। लेकिन कुछ ऐसा ही मामला अब जबलपुर सामने आया है। जबलपुर में परिवार रात को डॉगी घुमाते हुए टहल रहा था। टीआई ने पुलिस अंदाज में टोका तो युवती पुलिस से उलझ गई। जब टीआई ने नसीहत दी कि हाथ जोड़ती हूँ चले जाओ, तो युवती एक कदम आगे निकलते हुए बोल पड़ी, पैर ही पड़ लो तो, लेकिन बोलो आराम से। फिर क्या था, महिला टीआई ने जवाब देते हुए कहा, तेरे पैर पड़ूँगी। इसके बाद मास्क और बेवजह घूमने और घर जाने आदि तमाम बातें होने लगी। अंततः पुलिस ने सबक सिखाते हुए युवती के साथ उसके परिवार को थाने में बैठाया और केस दर्ज कर लिया। हालाँकि जमानती धारा होने के बाद उन्हें छोड़ भी दिया गया। लेकिन इधर एक अन्य घटना जबलपुर में ही तीन पत्ती चौक में दंपत्ति को पुलिस द्वारा रोकना इतना नागवार गुजरा कि उसने आरक्षक को ही थप्पड़ जड़ दिया। तो इस तरह से इस कोरोना काल में पुलिस के लिए आए दिन ऐसी घटनाएँ हो रही है जहाँ लोग बिना वजह रोड पर घूमते हैं, जब पुलिस उन्हें टोकती है तो ये खुद ही पुलिस से गाली गलौज करने लग जाते हैं। पुलिस जहाँ एक और इस देश को कोरोना महामारी से बचाने बचाने के लिए जुटी है, लेकिन कुछ लोग पुलिस से ही उलझने लग जाते हैं। आपसे निवेदन है कि इस कोरोना महामारी में एक साथ देश का साथ दे और अपने घर पर रहे और मास्क पहने।